हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel stock market zero nine M में। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं कि Nifty में बहुत ज़्यादा गिरावट लगातार आ रहा है, हर दिन आ रहा है। तो हम लोग पूरा डिटेल में एनालिसिस करेंगे bank Nifty का भी और Nifty का भी, दोनों का एनालिसिस करेंगे एक ही वीडियो में दोस्तों, पूरा डिटेल में। क्योंकि अब जैसा कि आपको पता होगा दोस्तों कि कल से लेकर के तीन दिन छुट्टी है मार्केट का, यानी कि जो मार्केट का ओपनिंग होगा वो सीधा monday, यानी कि monday को होगा 29 जनवरी को। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा दोस्तों कि डायरेक्ट अब जो है मार्केट 29 जनवरी को ओपन होने वाला है। तो तीन दिन का भी छुट्टी है, एंजॉय भी कर सकते हैं आप दोस्तों, कहीं घूमने भी जा सकते हैं तीन दिन के छुट्टी के लिए। तो अब हम लोग यहाँ पे जो दोस्तों पूरा एनालिसिस करेंगे bank Nifty का, थोड़ा सा लॉन्ग व्यू देखेंगे bank Nifty का कि जो आने वाला समय है monday ट्यूसडे वेडनेसडे, वो तीन दिन जो है वो मार्केट किस तरीके का कामकाज कर सकता है, वो पूरा लॉन्ग व्यू रखेंगे। इसीलिए हम लोग यहाँ पे आप देख रहे हैं दोस्तों कि आज जो है वो पंद्रह मिनट का चार्ट पे हम लोग एनालिसिस लगा करके रखे हैं, पाँच मिनट का चार्ट पे नहीं लगा करके रखे हैं। तो ये चीज़ आप ध्यान में दिए होंगे दोस्तों। तो हम लोग ओवरव्यू देखेंगे टोटल, पहले हम लोग बीआरएस मार्केट का देखेंगे और फिर बुलिश का देखेंगे कि अगर बीआरएस कहाँ से मार्केट और नीचे की तरफ जा सकता है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों कि मार्केट में है, पहले हम लोग चौबीस तारीख में जाते हैं। चौबीस तारीख को मार्केट यहाँ ओपन हुआ, ओपन होने के साथ ऊपर जाने की कोशिश किया, रिजेक्शन मिला, मार्केट पूरा कवर कर लिया जो भी गेन किया था, फिर ऊपर जाने की कोशिश किया और यहीं पर जाकर के क्लोजिंग दिया। आज के आज के दिन क्या हुआ कि मार्केट जो है यहीं पर ओपन हुआ और लगातार नीचे आते हुए आपको दिखाई दिया होगा। फिर लास्ट का लास्ट का जो समय है वहां पे मार्केट यहाँ पर रिकवरी आपको दिखाई दिया और क्लोजिंग जो है आज का जो हाई है उससे नीचे क्लोजिंग करते हुए मार्केट दिखा होगा। तो इसका क्या मतलब है और इसका क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है monday को, वो सारा डिटेल देखेंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों, जो क्लोजिंग है हमारा एक तरह से बोल सकते हैं कि पैंतालीस हजार का क्लोजिंग है, बारह पॉइंट सिर्फ कम है पैंतालीस हजार में, तो बारह यहाँ पे चौवालीस हजार नौ सौ अट्ठासी का जो है क्लोजिंग है। तो सबसे ज्यादा बीआरएस मार्केट कब हो सकता है ये हम आपको बता देते हैं दोस्तों, यही वीडियो में बने रहिए। थोड़ा सा चार्ट को और थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं ताकि आपको जो है वो रेजिस्टेंस जो सपोर्ट है हमारा लेवल वो अच्छा से आपको दिखाई दे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों कि अगर मार्केट monday के दिन फ्लैट खोल करके नीचे की तरफ चलता है और डे कैंडल पे मार्केट अगर जिस दिन इस लाइन के नीचे क्लोजिंग दे देता है जो कि है चौवालीस हजार पाँच सौ नब्बे, ये लेवल आप अपने दिमाग में रख लीजिए दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है और इसको हो सके तो ट्रेड व्यू पे जो है अलार्म लगा करके इस लेवल को रख दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर इंट्राडे पे यानी कि डे कैंडल पे मार्केट इसके नीचे इसके नीचे क्लोजिंग दे देता है तो बहुत ज्यादा बीआरएस bank Nifty देखने को और ज्यादा मिलेगा। और जो टारगेट हमारा निकल के आ रहा है वो फाइनल टारगेट आ रहा है forty three thousand three hundred fifty का दोस्तों। ये टारगेट तक जो है वो मार्केट जा सकता है, यानी कि bank Nifty जा सकता है। तो इसके लिए रेडी हो जाइएगा, लेकिन कब, जब मार्केट डे कैंडल पर इसके नीचे क्लोजिंग दे, यानी कि 44,590 के नीचे क्लोजिंग दे तब। तब तक हम लोग क्या कर सकते हैं, तब तक अगर मार्केट इसके ऊपर रहता है तो हम लोग यहाँ पे दोनों ट्रेड लेंगे, कॉल पुट दोनों देखेंगे। लेकिन अगर इसके नीचे डे कैंडल पे क्लोज हो जाता है तो हम लोग कॉल देखना बंद कर देंगे फिलहाल। तो इस लेवल से लेकर के इस लेवल तक क्या लेवल हो सकता है कि अगर मार्केट इसके नीचे क्लोजिंग दे देता है तो पहला हमारा टारगेट जो होगा वो ये होगा चौवालीस हजार दो सौ पचास का। दूसरा टारगेट निकल के आ रहा है तैंतालीस हजार सात सौ छत्तीस का, यानी कि forty three thousand seven hundred thirty six का। और तीसरा टारगेट टारगेट और फाइनल टारगेट आ रहा है forty three thousand three hundred twenty का। तो ये तीन टारगेट के लिए हम लोग यहाँ पर पुट में कामकाज कर सकते हैं लगातार। जो भी आपको एक्शन यहाँ पे प्राइस एक्शन मिले आने वाले समय में मार्केट इस लेवल तक आ सकता है, ये चीज आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। क्यों रखना पड़ेगा और इसके पीछे का लॉजिक क्या है वो हम लोग जान लेते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों कि इसके पहले कोई भी सपोर्ट यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लास्ट जो सपोर्ट हमारा निकल के आ रहा है वो यही लेवल पे आ रहा है और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसी लेवल पे मार्केट जो है वो सपोर्ट लेते हुए दिखाई दिया था। तो ये बहुत बड़ा सपोर्ट लेवल है, मार्केट इस लेवल तक अगर टच करता है तो यहाँ से कॉल का भी बनेगा, लेकिन वो बात की बात है दोस्तों, अभी तो मार्केट को यहाँ तक आने दिया जाए, ठीक है, वेट एंड वॉच किया जाए कि अगर मार्केट इस लेवल तक आता है तो अब हम लोग का जो लेवल आते हुए हम लोग को यहाँ पे प्रॉफिट लेना है, ठीक है, पुट में। ये हो गया, ये दूसरा हमारा लेवल हो गया। मार्केट रुक सकता है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे भी देख सकते हैं आप दोस्तों, ये पहले सपोर्ट था, इस लेवल पे सपोर्ट आ रहा था, इस लेवल पे सपोर्ट आ रहा था, फिर ये रेजिस्टेंस बन गया, यहाँ पे रेजिस्टेंस बन गया, ब्रेक करने के बाद फिर ये यहाँ पे रेजिस्टेंस बना, ठीक है। तो बहुत तरीके से ये लेवल जो है हमारा कामकाज किया है बहुत लेवल पे, रेजिस्टेंस एज अ रेजिस्टेंस भी, एज अ सपोर्ट भी। तो ये हमारा रहेगा रेजिस्टेंस सपोर्ट का काम कर सकता है अगर ऊपर से मार्केट नीचे की तरफ आता है तो। तो ये बहुत अच्छा लेवल है दोस्तों। आने वाला सिनेरियो में हम लोग को देखना है कि क्या monday के दिन जो है मार्केट 44,590 के नीचे क्लोज करता है। अगर ऐसा हुआ monday को तो ट्यूसडे वेडनेसडे बहुत अच्छा गिरावट आ सकता है मार्केट में और ज्यादा गिरावट आपको देखने को मिल सकता है नेक्स्ट वीक में भी, ठीक है। तो ये चीज पे आपको ध्यान देना है। अब हम लोग बात करते हैं कॉल साइड। तो कॉल साइड कब हम लोग कॉल लेंगे और कब हम लोग बीआरएस मोड से रिलीफ हम लोग को मिलेगा, जब तक मार्केट जो है इस लाइन के ऊपर नहीं जाता, जो कि है forty four forty five thousand five hundred, forty five thousand five hundred का जो लेवल निकल के आ रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट लेवल आ रहा है कॉल के लिए। अगर मार्केट इसके ऊपर सस्टेन करने लगा तब हम लोग यहाँ से रिकवरी थोड़ा सा दिखा सकते हैं बैंक Nifty में, अदरवाइज हम लोग फॉल करते रहेंगे। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा दोस्तों कि अगर मार्केट इसके ऊपर सस्टेन करेगा तो, यानी कि ऐसा नहीं कि ये यहाँ पे एक कैंडल जाए इस तरीके से टच करके और इस तरीके से वापस आ जाए, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए, इस तरीके का कैंडल नहीं होना चाहिए। यहाँ पे मार्केट सस्टेन करना चाहिए like this, like this, like this, यानी कि ये जो तीन दिन का आप देख रहे हैं, एक दिन, दो दिन, तीन दिन का चार्ट यहाँ पे है, इसी जोन में मार्केट जो है वो फंसते हुए आपको दिखाई दिया। इसके ऊपर भी हम लोग बात करने वाले हैं। तो अगर मार्केट इसके ऊपर निकल के इस जोन में फिर से फंसते हुए दिखता है, जैसा कि यहाँ पे आप देखे थे, तब हम लोग यहाँ से कॉल के लिए रेडी हो, हो रहे हैं और मार्केट यहाँ से मजबूत जोन बना करके, यानी कि जो अपना वीकनेस था उसको खो करके और यहाँ पे स्ट्रांग जोन बना करके यहाँ से मार्केट निकल सकता है। तो ये चीज ध्यान दीजिएगा, क्यों? क्योंकि यहाँ से मार्केट तीन दिन जब समय बिताया तो मार्केट में लगातार गिरावट देखने को मिला। जब यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा और तीन दिन दो दिन यहाँ पे समय बिताएगा तब यहाँ से हम लोग ब्रेकआउट देख सकते हैं, जो कि ये लेवल होगा हमारा ब्रेकआउट का 46,240, यानी कि 250 मान सकते हैं। अगर ये लेवल ब्रेकआउट आता है तो फिर हम लोग ये जो गैप आपको दिख रहा है ये सारा गैप ये जो है ये फिल करते हुए हम लोग दिखेंगे और मार्केट जो है वो फिर से जो है वो बुलिश मोड में जाते हुए आपको दिखाई दे सकता है। तो ये चीज ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये लाइन हमारा ब्रेकआउट करना बहुत ज्यादा जरूरी है। क्यों जरूरी है, इसके पीछे का लॉजिक क्या है वो भी हम लोग जान लेते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों कि तीन दिन से ये लेवल को मार्केट पार नहीं किया टेस्ट करने के बावजूद, एक दिन यहाँ पे, दो दिन यहाँ पे और तीसरा दिन यहाँ पे। तो ये तीन दिन के बाद मार्केट सब यहाँ से गैप अप खुला तो ऊपर होल्ड नहीं कर पाया और लगातार यहाँ से गिरते हुए रहा। तो अब यहाँ पे सिनारियो क्या बनेगा कि अगर मार्केट इस लेवल पे आकर के रुकता है तो अगर इसका ब्रेकआउट आता है, इस लेवल का ब्रेकआउट आता है तो बहुत तेजी से ऊपर निकल लेगा बैंक Nifty, और जो हमारा टारगेट है वो ये गैप फिल का, ये गैप फिल करके मार्केट जो है इस लेवल तक आपको दिखाई देगा जो कि है 48,000 तक। ये चीज आप ध्यान में रखिएगा। ये ओवरव्यू जो है दोस्तों आने वाले समय के लिए है, ये एग्जैक्ट monday के लिए जो है वो एनालिसिस नहीं है। अगर आपको monday के दिन एनालिसिस करना है तो थोड़ा बड़ा यहाँ पे आप ट्रेड कर सकते हैं monday के दिन, लेकिन कब, जब मार्केट इस लाइन को ब्रेक करता है तब यहाँ पे थोड़ा सा कॉल का पुट कॉल के लिए आप यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं, लेकिन ज्यादा दूर तक का नहीं टारगेट आ रहा है, यही हमारा आखिरी टारगेट आ रहा है जो कि है 45,500। नीचे की तरफ अगर मार्केट इस लेवल को ब्रेक करे जबकि है चौवालीस हजार पाँच सौ पचास, सॉरी चौवालीस हजार पाँच सौ नब्बे को ब्रेक करता है तो यहाँ का पुट का ट्रेड हमारा बनता है। और कहाँ तक बनता है ये हम लोग स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे देख लेते हैं। जैसा कि पहला टारगेट एक छोटा सा टारगेट है, आज का जो लो है। सेकंड टारगेट हमारा निकल के आ रहा है यहाँ पे जो कि है 44,250 का। थर्ड टारगेट आ रहा है दोस्तों, दोस्तों 43,736 का। तो ये तीन टारगेट के लिए हम लोग यहाँ पे पुट में कामकाज कर सकते हैं monday के लिए, ये monday का टारगेट है। लेकिन ओवरऑल हम आपको बताएं दोस्तों कि बैंक Nifty का जो, जो ट्रेड आ रहा है, जो मार्केट का डायरेक्शन है वो किस तरीके का हो सकता है, वो डायरेक्शन में यहाँ पे आपको पूरा एनालिसिस कर दिया। आपको साफ साफ यहाँ पे दिखाई दे रहा है दोस्तों कि तीन दिन जो मार्केट है यहाँ पे समय बिताया, मार्केट गिरा नीचे की तरफ, अब नीचे से आकर के मार्केट इस जोन में वापस फंसता है तो हमारे लिए ब्रेकआउट का ज्यादा जो है पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगा और हम लोग यहाँ से बहुत तेजी से ऊपर निकलते हुए दिखेंगे और हम लोग यहाँ पर कॉल का भी ट्रेड जरूर लेंगे। ठीक है दोस्तों, ये बहुत सिंपल एनालिसिस है हमारा बैंक Nifty का। डे कैंडल में आज के दिन जो है वो किस तरीके का कैंडल बना है वो हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो डे कैंडल में यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि रेड कैंडल ऑफकोर्स दिख रहा होगा।
आपको, लेकिन नीचे से रिकवर करते हुए डे, डे कैंडल आपको दिखा है जो कि है इस लेवल के इस लेवल के पास। तो ये अच्छा कैंडल भी नहीं बोल सकते हैं, बुरा कैंडल भी नहीं बोल सकते, एक तरह से मार्केट में पॉज यहाँ पे लगते हुए मार्केट में दिखाई दिया है आज के दिन। जैसा कि ये तीन कैंडल हमारा था दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये तीन कैंडल के ऊपर अगर मार्केट निकलता है तो हम लोग यहाँ से निकलते हुए दिख सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा डे कैंडल पे कि monday के दिन जो है मार्केट यहाँ से ग्रीन बने और जो आज का क्लोजिंग है यहाँ से नीचे ही मार्केट ना जाए। ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा monday के दिन दोस्तों। अगर ऐसा होता है तब हम लोग का जो एनालिसिस है कि ये, ये इस जोन में आकर के मार्केट फंसने के बाद यहाँ से ब्रेक लेगा, तो ऐसा हो सकता है, पॉसिबिलिटी ज्यादा बढ़ सकता है। आइए इसी वीडियो में हम लोग बात कर लेते कर लेते हैं Nifty का भी, और Nifty का जो है वो एनालिसिस देख लेते हैं। Nifty का चार्ट यहाँ पे ओपन हो चुका है दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, लेकिन हम लोग इसको पाँच मिनट का चार्ट कर लेते हैं Nifty का। तब तक आप एक काम कर सकते हैं, लाइक सब्सक्राइब हमारा चैनल को कर दीजिए। पाँच मिनट नहीं, हम लोग यहाँ पंद्रह मिनट का Nifty का भी एनालिसिस करेंगे, ठीक है। पाँच मिनट के चार्ट पे हम लोग अभी नहीं जाएंगे। ओवरऑल Nifty में आप देख रहे हैं दोस्तों कि सेम bank Nifty जैसा है सिनेरियो, लेकिन इसमें क्या है कि एक फॉल तो यहाँ पर देखने को मिला, लेकिन एक ही जोन में ये जो तीन दिन का जो चार्ट बना है ना, ये एक ही जोन में नहीं है, ये बहुत नीचे था, फिर ये ऊपर क्लोजिंग यहाँ पे आया, फिर ये एक जोन में आया, यानी कि ये दो दिन जो है एक एक सामान्य रहा और ये उसके नीचे कैंडल बनते हुए दिखा, और फिर क्या हुआ, यहाँ से रिजेक्शन और मार्केट सीधे सीधे यहाँ पर आते हुए दिखाई दिया, फिर यहाँ से जो है एक ही जोन में मार्केट फंसते हुए दिखाई दे रहा। ये ओवरऑल क्या खूबसूरत कैंडल यहाँ पे बना है दोस्तों, चार्ट दिख रहा है आपको, आप खुद से एनालिसिस कर सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं यहाँ पे कि monday के दिन जो है nifty 50 में वो किस तरीके का ट्रेड बन रहा है। तो monday के दिन दोस्तों यहाँ पे आपको क्लियर कट दिखाई दे रहा है एक ट्रेंड लाइन हमारा यहाँ पे, ठीक है। तो ये ट्रेंड लाइन बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है monday के दिन। अगर मार्केट यहाँ से फ्लैट खोलने के बाद monday को इसको ब्रेक करता है तो एनालिसिस के हिसाब से हम लोग इस लेवल को जरूर टेस्ट करेंगे, जो कि है 21,190। अगर यहाँ पे रुक गए और यहाँ से रिकवर ले लिए तो वेल एंड गुड, ठीक है, वेल एंड गुड। लेकिन अगर इसको ब्रेक करता है तब हम लोग यहाँ पे कॉल पुट में एक्टिव हो जाएंगे, पुट में इंटरेस्टेड लेंगे और ये टारगेट आपको आसानी से मिलेगा, जो कि है बहुत बड़ा लेवल 21,026। ये लेवल बहुत बड़ा रहेगा दोस्तों। फिर सेकंड टारगेट भी हमारा बड़ा निकल के आ रहा है, जो कि आ रहा है 20,853। ये दो लेवल के लिए हम लोग आराम से यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं, बहुत आसानी से जो है ये हमारा दो लेवल bank Nifty 50 में मिल सकता है, अगर ये ट्रेंड लाइन और ये लाइन हमारा ब्रेक होता है, जो कि आज का लो भी है, सॉरी कल का जो लो था। तो ये चीज़ आप देख सकते हैं दोस्तों, बहुत इजी और मार्केट है यहाँ पे। अगर यहाँ पे एक पैटर्न देखते हैं तो यहाँ पे एक पैटर्न तो बन रहा था दोस्तों, यहाँ से मैंने बोला था कि यहाँ से डब्लू पैटर्न बनेगा, लेकिन मार्केट यहीं से लौटते हुए दिखाई दिया, ठीक है। डब्लू पैटर्न बनना था तो यहाँ से मार्केट को इस तरीके से ऊपर जाना था, लेकिन मार्केट यहाँ पे क्या किया, मार्केट यहाँ पे एक एम पैटर्न यहाँ से बनाते हुए आपको दिखा गया, ये एम, ठीक है।
ये पूरा पूरी एम बनते हुए दिखा है मार्केट में। तो ओवरऑल कोई दिक्कत नहीं है। अगर मार्केट इस लेवल को ब्रेक करता है monday के दिन यहाँ से फ्लैट निकलने के बाद, तो तुरंत पुट में एक्टिव नहीं होना है, लेकिन हाँ अलर्ट हो जाना है कि इस लेवल के ऊपर हम लोग को यहाँ पर पुट भी नहीं लेना है। यहाँ पर ये चीज़ ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर कॉल नहीं लेना है तो हम लोग को पुट भी नहीं लेना है, इस लेवल में ध्यान रखिएगा। हम लोग को यहाँ पर वेट एंड वॉच करना है। अगर मार्केट यहाँ पे एक चीज ध्यान में रखिएगा दोस्तों, यहाँ पे बहुत बढ़िया ट्रेड बनने वाला है कल के दिन, यानी कि monday के दिन। अगर मार्केट यहाँ से फ्लैट खुलने के बाद इस लाइन से लेकर के और इस लाइन के बीच में मार्केट सस्टेन करता है और उसके बाद ब्रेकआउट आता है इस लेवल का, जो कि है 21,500 का लेवल ब्रेक करता है, तो बहुत तेजी से जो है Nifty निकलते हुए आपको ऊपर की तरफ दिखाई देगा, जो कि पहला जो हमारा टारगेट आ रहा है वो forty twenty one thousand five ninety का आ रहा है, यानी कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक 100 पॉइंट, और इसके ऊपर निकलेगा तो हमारा जो टारगेट आ रहा है वो इस लेवल का टारगेट आ रहा है दोस्तों। बहुत अच्छा लेवल है और बहुत दूर का भी लेवल है, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे 21,700 का। यहाँ इसका हाई जो है ये हमारा 21,750 का, ये लेवल तक मार्केट जो है यहाँ तक जा सकता है अगर मार्केट इसको भी निकाल दे तो। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा दोस्तों, इसको अगर मार्केट निकालता है तो हम लोग यहाँ पर कॉल में इंटरेस्टेड रह जाएंगे। पहला टारगेट हमारा रहेगा 21,600, दूसरा टारगेट 21,750 का। ये दो टारगेट के लिए हम लोग आराम से जो है वो कामकाज कर सकते हैं। बहुत अच्छा सिनेरियो रहेगा दोस्तों। जैसे कि आप ओवरऑल देख रहे हैं मार्केट में बहुत अच्छा ट्रेड है। और अगर मार्केट देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये लेवल को पार करेगा तो मार्केट क्या किया था, यहाँ पे देखिए बहुत ज्यादा सपोर्ट मिला था मार्केट को, बहुत ज्यादा। ये यहाँ पे एक one time two three four five six times जो है यहाँ पे मार्केट को सपोर्ट मिलते हुए दिखा था इस लेवल में। तो अब ये रेजिस्टेंस का भी काम कर सकता है, यहाँ से रिजेक्शन भी आ सकता है मार्केट को। अगर मार्केट यहाँ से ऊपर निकलता है तो इस लेवल से रिजेक्ट करके नीचे भी आ सकता है। तो ये चीज आप ध्यान रखिएगा, जब तक इस लेवल का ब्रेक नहीं होता है प्रॉपरली 15 मिनट के चार्ट पे, 15 मिनट के कैंडल पे, तब तक आपको इसमें एंट्री नहीं लेना है। लेवल क्या है, लेवल है 21,500 के ऊपर अगर 15 मिनट का कैंडल इस तरीके से क्लोज दे दे तभी यहाँ पे ग्रीन कैंडल होना चाहिए, तभी हम लोग यहाँ पर कॉल में एंट्री करेंगे, यानी कि सी में एंट्री करेंगे, अदरवाइज हम लोग इग्नोर मारेंगे, ठीक है। अदरवाइज अगर ब्रेकआउट नहीं आता है तो हम लोग यहाँ से पुट लेकर के चल सकते हैं मार्केट में। ये चीज जरूर ध्यान में रखिएगा। अगर इसके ऊपर मार्केट को क्या दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर मार्केट में दिखाई दे रहा है दोस्तों कि मार्केट जो है एक रेंज में था। यहाँ पे देखिए ये रेंज में मार्केट बहुत दिन समय बिताते हुए दिखा है। तो अगर मार्केट अब नीचे की तरफ से इस रेंज में आता है, यानी कि यहाँ से लेकर के इस रेंज में मार्केट वापस आता है, तो ज्यादा चांसेस पॉसिबिलिटी बन जाएगा दोस्तों ब्रेक करने का ऊपर की तरफ। और जब ऊपर की तरफ ब्रेक आएगा तो जो ऑल टाइम हाई हमारा ये भी ब्रेक होगा और नया हाई बनाते हुए bank Nifty दिख सकता है, सॉरी nifty 50 आपको दिख सकता है। तो ये चीज ध्यान रखिएगा दोस्तों, बहुत अच्छा ट्रेड बनेगा। ये जो शार्प यहाँ पे सेलिंग देखे थे, यहाँ से मार्केट अगर निकल के इस लेवल तक वापस आता है तो यहाँ से एक और मूव बड़ा सा मिलते हुए आपको Nifty में दिख सकता है। चलिए अब हम लोग इसी पर क्या करेंगे, वन डे का चार्ट देखेंगे। तब तक आप लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहे। देखिए दोस्तों डे कैंडल पे भी आपको दिख रहा होगा इस लेवल में मार्केट कितना कैंडल बना करके दिया, ठीक है, इस लेवल पे, और लगातार यहाँ पे जो है दो कैंडल दिखा। बैंक Nifty जितना कमजोर तो Nifty नहीं दिख रहा होगा दोस्तों आपको, जैसा कि bank Nifty में गिरावट आ रहा है तो, लेकिन ओवरऑल यहाँ से आप देख सकते हैं कि रिट्रेसमेंट आते हुए दिखा आज के दिन और इस जगह पे क्लोजिंग आया। तो बहुत बढ़िया होगा दोस्तों कि अगर मार्केट इस इस कैंडल को ब्रेक करे, ये दोनों कैंडल को ब्रेक करके और इसके ऊपर यहाँ पर अगर क्लोजिंग दे दे तो बहुत बढ़िया यहाँ पे ट्रेड आएगा। और यहाँ से आने वाले समय में इस लेवल तक हम लोग जाते हुए bank Nifty में देखेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया 21,750 तक जो है वो मार्केट जाते हुए आपको दिख सकता है आने वाले समय में। तो अभी देखते हैं दोस्तों monday के दिन क्या होता है, कैसा कैंडल बनता है, उसके बाद हम लोग जो है वो ट्यूसडे का एनालिसिस कर पाएंगे कि आने वाला समय में मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा या यहाँ से नीचे की तरफ गिरेगा। ये डिस, डिस, डिसीजन जो है वो monday के दिन आपको डे कैंडल का क्लोजिंग के बाद आ जाएगा। ये बहुत सिंपल है और सिंपल ट्रेड रखते हैं, ज़्यादा एनालिसिस डीप में नहीं जाते हैं दोस्तों। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हमारा चैनल के साथ बने रहिए, लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, बेल आइकन भी जरूर दबा दीजिएगा दोस्तों। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।